साल 2003 में रिलीज़ हुई फिल्म हंगामा से जुड़े वो दिलचस्प किस्से क्या हैं जो आप नहीं जानते होंगे। इसका सीक्वल यानी कि hungama 2 कब तक रिलीज़ होने वाली है, कितना शूट इसका कंप्लीट हो चुका है। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं BOLLYGRAD Studioz, मैं हूं सोनिका जयाल। बात करेंगे हंगामा की जो कि साल 2003 में आई थी और फिर hungama 2 की अपडेट के बारे में। तो अगर आप हंगामा जैसी फिल्मों के शौकीन हैं तो ये वीडियो आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। आपको बता दी जो हंगामा थी एक कंफ्यूजन कॉमेडी फिल्म थी, साल 2003 में रिलीज़ हुई थी और जो कंफ्यूजन फिल्म में दौरान चल रहा था उसका रिज़ल्ट हमारी हंसी के फुहारे थे। मतलब इतना मज़ा आता था इस फिल्म को देख के और आज भी हम बार बार देखते हैं। थोड़ा सा मैं आपको याद दिला दूँ, अक्षय खन्ना को लगता था कि रिमी सेन जो है वो Paresh Rawal की बेटी है। Paresh Rawal को लगता था कि उनकी वाइफ जो है उनका अक्षय खन्ना से चक्कर चल रहा है और Paresh Rawal की वाइफ को लगता था कि रिमी सेन और Paresh Rawal का चक्कर चल रहा है। तो बहुत भयंकर कंफ्यूजन कॉमेडी ये थी। इसमें Paresh Rawal, आफ्ताब शिवदासानी आपको नज़र आए थे और इसके अलावा शक्ति कपूर नज़र आए थे, रिमी सेन थी। तो बड़े बड़े सितारे इस फिल्म में आपको नज़र आए थे। वहीं ये फिल्म एक ऐसी फिल्म थी जो हीरो हीरोइन पे बेस्ड नहीं थी, बल्कि इसके सारे कैरेक्टर एक दूसरे से कनेक्टेड थे और इसमें ऐसा हो रहा था कि अगर एक भी कैरेक्टर कम होता तो ये फिल्म नहीं बन पाती। Priyadarshan जो कि फिल्म के Director थे वही इस तरह की फिल्में बना सकते हैं। उन्होंने कई कॉमेडी फिल्में बनाई हैं जो हंसा हंसा कर लोटपोट कर देती हैं। हेरा फेरी इससे पहले उन्होंने बनाई थी, उसके बाद ये तेरा घर ये मेरा घर और ये उनकी तीसरी बॉलीवुड कॉमेडी फिल्म थी हंगामा। इस फिल्म को वीनस रिकॉर्ड बैनर के तले बनाया गया था। फिल्म में कुल मिलाकर सात गाने थे और सातों के सातों सुपरहिट थे। अगर फेमस गानों की बात करूँ तो चैन आपको मिला, ये बहुत हिट हुआ था। इसके अलावा हम नहीं तेरे दुश्मनों में, जो कि आजकल बहुत ज़्यादा फेमस हो रहा है और बहुत सारे लोग इसमें टिकटॉक बनाया करते थे, जो कि अब बैन हो चुकी है। उदित नारायण, अलका याग्निक और अभिजीत भट्टाचार्य, शान जैसे सिंगर्स ने इसमें गाने गाए। छः करोड़ के बजट में इसे बनाया गया। बारह करोड़ इसने India में कमाए थे और कुल वर्ल्ड वाइड कलेक्शन किया था बीस करोड़ चौबीस लाख का, जो कि एक बहुत बड़ा कलेक्शन था उस हिसाब से, और हिट फिल्मों के लिस्ट में इसने अपना नाम शामिल कर दिया था। और दोस्तों इसे दो सौ दस स्क्रीन्स पर रिलीज़ किया गया था और बॉक्स ऑफिस की रेस में ये तेरहवें नंबर पर थी। उस वक्त पहले नंबर पर कोई मिल गया थी, दूसरे नंबर पर थी कल हो ना हो और तीसरे नंबर पर थी हीरो। I M D B rating की बात करूँ तो सेवन पॉइंट एट की इसे I am D B rating मिली थी। Priyadarshan की बात करें जो कि बहुत कमाल का डायरेक्शन करते हैं और मलयालम फिल्मों में उनकी अच्छी खासी पकड़ है, वही फिल्में वो डायरेक्ट करते थे और मलयालम से उन्होंने हिंदी में जितनी भी फिल्में बनाई वो या तो उनकी ही डायरेक्ट की गई मलयालम फिल्मों का हिंदी डब्ड वर्जन होता था या तो फिर किसी न किसी मलयालम फिल्म का वो हिंदी रीमेक होता था। जैसे कि Priyadarshan की ये फिल्म यानी कि हंगामा उन्नीस सौ चौरासी में आई ओचापुरु।
मोगिरे का हिंदी रीमेक थी और इसी से डेब्यू किया था उन्होंने मलयालम इंडस्ट्री में और ये इतनी सुपरहिट रही कि सौ दिन तक वो चलती रही मलयालम सिनेमा में। एक सुपरहिट फिल्म का वर्डिक्ट इसने हासिल किया था। वहीं Priyadarshan चाहते थे कि वो जल्द से जल्द इसका शूट ख़त्म कर दे और उन्होंने किया भी ऐसा ही। सैंतालीस दिन का शूट था। इससे पहले वो जो अक्षय खन्ना वाला रोल था वो सैफ अली खान को ऑफ़र किया गया था, रिमी सेन वाला रानी मुखर्जी को ऑफ़र किया गया था, लेकिन डेट्स की प्रॉब्लम के चलते ये नहीं हो पाया। फिर Priyadarshan ने ये बात भी कही थी कि मुझे इस स्क्रिप्ट के लिए किसी बड़े चेहरे की ज़रूरत नहीं है, जब लोग इस फिल्म को देखेंगे तो वो छोटे जो एक्टर है उनके साथ भी उसे इतना ही पसंद करेंगे, क्योंकि जो स्क्रिप्ट होती है उसमें दम होना चाहिए। और वाकई इस स्क्रिप्ट में इतना दम था कि ये एवरग्रीन फिल्म बन गई। राजपाल यादव की एंट्री कैसे हुई ये भी इंटरेस्टिंग किस्सा था। जब राजपाल का ऑडिशन चल रहा था तो Priyadarshan ने सिर्फ एक ही बात बोली, आपको पागलों की एक्टिंग करनी है और पागलों के जैसे भागना है। जब ये सब करके राजपाल यादव ने दिखाया Priyadarshan को तो उन्हें बड़ा पसंद आया और उसके बाद इतना पसंद उन्हें राजपाल यादव का किरदार आ गया कि उन्होंने उसके बाद लगभग हर फिल्म में राजपाल यादव को साइन किया। और सिर्फ राजपाल को ही नहीं, उनकी बहुत सारी फिल्में आपको दिखेंगी जिसमें कैरेक्टर को रिपीट वो करते हैं, मतलब हीरोज़ को, जैसे कि अक्षय कुमार, Paresh Rawal, सुनील शेट्टी, इन सब को उन्होंने अपनी कई फिल्मों में बार बार रिपीट किया है। तो एक बार Priyadarshan को जो भा गया समझो भा गया। वहीं दोस्तों अब पूरे छः साल बाद एक बार फिर से कमबैक कर रहे हैं Priyadarshan Hungama 2 के साथ। Shilpa Shetty पूरे आपको 11 साल बाद कमबैक करती हुई नजर आएंगी। इससे पहले वो अपने में नज़र आई थी और बहुत ज़्यादा इंतज़ार है अब Hungama 2 का। इसमें Shilpa Shetty, Paresh Rawal, आशुतोष राणा जैसे बड़े बड़े उम्दा कैरेक्टर नज़र आएंगे और आपके राजपाल यादव भी होंगे। तो खुश हो जाइए, Hungama 2 की शूटिंग आधे से ज़्यादा कंप्लीट हो चुकी है और Shilpa Shetty ने खुद इसकी अपडेट भी डाली थी, अभी वो शूटिंग ही कर रही हैं और ये फिल्म 2021 में रिलीज़ होगी। तो आपको Hungama 2 का कितना इंतज़ार है हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और इसी तरह के दूसरे दिलचस्प वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल BOLLYGRAD Studioz को।